जैसरी करश्ण मित्रो मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 8 नमंबर 2023 बुद्वार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टीवा भगवान गनेश जी की करपा से आज 12 में से साथ राशी वालों को कारी छेतर में सफलता मिलेगी इन साथ राशी वालों में आज है मेश, करक, सिम्ह, कन्या, व्रश्चिक, धनू और मीन राशी वाले लोग वहीं अन्य राशी वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्यका राशी फल नही नही ग्यान वर्धक जानकारिया हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज कारतिक मास कुरुष्ण पक्ष की दसमी तिती है बुद्भार का दिन है आज दिन की सुर्वात पुर्वा फल्गुनी नक्षत्र से होगी और सिम्वर आशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदै प्राता काल 6.37 मिनिट पर होगा और सुर्यास्त साम के 5.31 मिनिट पर होगा आज राभु काल 2.12 बच के 4 मिनिट से आरम हो करके 2.1 बच के 26 मिनिट तक राभु काल रहेगा तो आज राभु काल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तू की खरीदारी करने से भी बचें आज दिसा सोल रहेगा उत्तर दिसा में तो आज के दिन आप उत्तर दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य अरंब नहीं करें उत्तरदिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतिया वश्यक हो तो अपने इश्ट देवता की सरदापुरवक पूजा अराधना करके या इश्ट देव के नाम मंत्रों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज अभी जीत मुहुरत उपलब्द नहीं है तो अप जानी अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाए करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शूब रहे और कारी चेतरे में भी आपको सफलता मिलें तो मेसराशी से आरब मकरते हैं मेसराशी बालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज जो है सामाजिक कारियों में रूची आप ले पाएंगे आज समाज से जोड़ा कोई सामाजिक संस्थान खोलने के लिए दिन बहतर है इसमें मित्रों का सहयोग आपको मिल पाएगा और आर्थिक रूप से आप संपन रहेंगे मान संबान की प्राप्ती होगी आपके यश में वरद्धी होगी व्यापार में भी विस्तार कर पाएंगे जीवन सांती के साथ सुखद समय वेतित कर पाएंगे परिवार के सतस्यों के साथ संबंद आपके मधुर रहेंगे आज आपका भागेशा लियंक पाँच है शुबरंग आपका नीला रंग है आज आपको भागे का साथ अठोतर प्रतिसत अप्राप्त होगा आज आपका विशेशुपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इस नानकन्न के पस्चात भगवान गणेज जी की पूजा करें ओम गण राजाय नमह इस मंत्र का जाप करें कारे में अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रशब व्रशब राशी वालों के अनसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन आनंद पुर्वक व्यतीत होगा भोतिक साधन तथा वस्तर इत्यादी की खरीदरी आप कर सकते हैं निजी संबंदों में सफलता आपको मिलेगी विदेश या दूर जाने के इच्छक लोगों के लिए दिन अनुकूल रहेगा आपकी जीवन सेली में कोई ऐसी इस्तिती आने वाली है जब आपको सीधे और तुरंत अती सक्री रहकर फेसले लेने की आवशकता रहेगी और राजनितिक छेत्र में आपको सफलता के योग हैं दूसरों के राई सुनना और उन्हें लागू करना महत्तुपूर्ण रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक नो हैं शुब रंग आपका केसरिया रंग हैं आज आपको भाग्यकासाथ पिचोतर प्रतिसत अपराप्त होगा आज आपका विशेश रुपा इस प्रकार से हैं प्राताहकाल इस्नान करना के पश्चाथ भगवान गणेश जी के समक्ष सुद्ध गी का दिया जला में ओम गम गणपतिय नमा इस मंतर का जाब करें कारी में अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज किसी बड़े समोह का हिस्सा आप बन पाएंगे हलाकि आपके खर्चे बढ़ सकते हैं अचानक आई जिम्मेदारी आपकी दिन की योजनाओं में बाधा डाल सकती हैं आपको अपने मन को शानत रखना चाहिए शान तमन से आपके काम आसानी से पूरे होंगे पैसों से जुड़े बड़े फेसले सोच समझ करके ले किसी पुरानी बात को लेकर आप तनाव में हो सकते हैं तनाव मुक्त रहने की कोशिश करें अच्छी सफलता मिलेगी आज आपका भागेशाली अंकतीन है शुबरंग आपका पीला रंग है आज आपको भाग एकासाथ अठोतर प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका विशे सुपा इस प्रकार से हिन प्रात है काल इसनान करने के पश्चाद भगवान गणेश जी को पीले लड़ूं का भोगर पित करें ओम एक दंताई नमा इस मंतर का जाब करें कारी में अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है करकन करकर राशे बालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन बड़े निर्णे लेने के लिए बहुत ही अच्छा है किसी नई बिजनेस दिल के लिए विदेस या दूर जाने का आफर आपको मिल सकता है आज ननीहाल पक्षे से कोई अच्छा समाचार आपको मिलेगा खर्च की अधिकता रह सकती है आए आपकी सिमित रहेगी मानसिक तनाव को अपने उपर हावी बिलकुल नहीं होने दे अपनी सेहत का ध्यान रखे कोई भी काम जल्द बाजी में आज नहीं करे भगवान के नाम का सहरा ले अच्छी सिफलता मिलेगी आज आपका भाग्य साली अंक दो है शुबरंग आपका सिलवर लंग है आज आपको भाग्य का साथ चोहतर प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विश्य सुपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इसनान करने के पस्चात भगवान गणेजी को पंचे में वाका भोगर पित करे दुरवां को चड़ावे अम देव की नंगनाई नमह इस मंतर का जाप करें कायरे में अच्छी सफलता मिलेगी अगले रासी है सिम्हुन सिम्ह राशे वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज परिवार में कलेश और मन मुटाव हो सकता है सांतील से सुल जाए मान हानी होने के आशंका ज्यादा रहेगी आर्थिक योजनाओं में धन का निवेश हो सकता है पडोसियों से किसी बात पर मदभेट की संभावना रहेगी वानी पर सयम रखें आज परिवार और संतान के मामले में आपको आनन्द और संतुष्टी का अनुबह होगा धन के निवेश के लिए समय अनुखूल है परिवार में संतान और जीवन सांती से लाप के योग है मित्रों से के साथ यात्राओं से आप संतुष्ट रहेंगे आज आपका भागेशाली अंक एक है शुबरंग आपका किसर्या रंग है आज आपको भागेशाली असी परतिसत अपराप्त होगा आज आपका विशेशुपा इस प्रकार से है प्रातह का लिष्णान करने के पस्चात भगवान गणी जी को दुरवांकूर और गुड अर्पित करें उमवक्र तुंडाइन मह इस मंत्र का जाप करें आपको कारी में अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है कन्या कन्या राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन आपके आसपास अपनी सेहत और लगजरी जुड़ी चीजों से सुधारने के लिए प्रयाप्त समय रहेगा आप ऐसे स्त्रोत्रों से धन अरजित कर पाएंगे जिसके बारे में आपने पहला सोचा नहीं होगा आज आपको सभी का पुरा सहयोग मिलेगा आपी सादी में भी सीनियर से आपके काम को देखकर संतुष्ट रहेंगे जिवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतित कर पाएंगे आज आपका भागेशाली अंक एक है शुबरंग आपका ब्रावन रंग है आज आपको भागेगा साथ 81 प्रतिसत अपराप्त होगा आज आपका विशे सुपा इस प्रकार से है अगली राशी है तुला राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन आपको किसी व्यक्ति से कुछ नया करने की प्रेणना मिलेगी जो भी नया काम आप सुरू करेंगे उसमें सफलता जरूर मिलेगी आज स्वास्त पहले से उत्तम रहेगा कारिछेतर में अचानक विकास के योग है यह बदलाव आपके पक्ष में होंगे आप व्यस्त रहेंगे गतिशील परियोजनाओं को पुरा कर पाएंगे अथक परिश्रम करेंगे और एक नई शुरुवात कर सकते हैं आज आपका भाग्य शालियंक साथ है शुब रंग आपका हरा रंग है आज आपको भाग्य का साथ 82 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने की पस्चाथ भगवान गणे जी को मोदक का निवेद्य अर्पित कर पान का बीडा चड़ावें ओम गवरी सुताइनमह इस मंतर का जाप करें कारी में अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रश्चिक व्रश्चिक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन नए विचार आपके दिमाग में रहेंगे आ और आपके सपने साकार होने के योग हैं अगर आप किसी परिक्षा या प्रतियोगीता के माध्यम से नोकरी आदी की तलास कर रहे हैं तो प्रयास करते रहें सफलता मिलेगी आर्थिक रूप से आप मजबूत और सुरक्षित रहेंगे कोई पुराना कर्च आप चुका भगवान गणे जी को सिंदूर अर्पित करें गुड का नेवेद्य लगावें ओम एक दंताइन महां इस मंतर का जाप करें कारी में अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है धनू धनू राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज आर्थिक तोर पर सुधार होना तय है एक परिवारिक आयोजन में आप सभी के ध्यान का केंद्र हो सकते हैं प्रेम जीवन में आशा की नई किरन जागेगी किसी खास काम में आपका समय और पैसा खर्च हो सकता है यदि आप किसी विवाद में फस जाते हैं तो कठोर टिपणी करने से आप को बचना चाहिए किसी भी हाल में हिम्मत और उम्मीत का दामन नहीं छोड़ें परिवार के किसी सदस्य से बाच्चीत के करण माहोल थोड़ा बोजिर हो सकता हैं आज अपनी वाणी पर सयम अवश्य रखें आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है शुबरंग आपका हरा आज आपको भाग्यका साथ पिचोतर प्रतिसत अपराप्त होगा आज आपका विश्य सुपा इस प्रकार से है प्रतहकाल इस्नान करने के पस्चाथ भगवान गणेजी के समक्ष सुद्धगी का दिया जला करके ओम गम गणपतियन महा इस मंतर का जाप करें कारी में अच् इसरम के अनुकूल फल मिलेंगी और छात्रों को आज कोई नया रिसर्च वर्क मिल सकता है आज स्वास्त में थोड़ा उतार चड़ाव रहेगा आज आपको अपनी महनत का फल जरूर मिलेगा रजनात्मक कारियों के कारण समाज में आपकी चर्चा होगी प्रसिद्धी मिल आज आपका विशी सुपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इसनान करने के पस्चात भगवान गणेजी के मंदिर में हरे मूंग अर्पित करे स्रीफल चड़ावें ओम वक्रतुंडाई नमा इस समंत्र का जाप करें कारे में अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है कुम्ब कुम्बर आशेवालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन पारिवरिक समस्याओं से मन विचलिता आपका हो सकता है दोड़भाग हो सकती है उसका पूरा सकारात्मक फल भी आपको मिलेगा पैसों का कोई मामला आपका उलजा हुआ है तो वह ठीक होन लगेगा अज सारीरिक और मांसिक रूप से उस्साही रहेंगे कड़ी महनत और विनमरता सफलता की कुझी है अटकलों के लिए समय ठीक नहीं है आपके परिवरिक जीवन में उथल पुथल का सामना आपको करना पड़ सकता है आज विवेग से काम करें आज आपका भाग्य अज आपका भी से शुपा इस प्रकार से है प्राता है काल इसनान करने के पस्चाथ भगवान गणेज जी को सिंदूर अरपीत करें दुरवांकुर चड़ावें ओम वक्र तुंडा इनमा इस मंत्र का जाब करें कारी में अच्छी सफलता मिलेगीं अगली राशी है मीन मीन राशेवालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज के दिन आपको कमिशन शेयर या रायल्टी के जरिये फाइदा होने के योगें अपने मित्रों या संबंदियों को अपना आर्थिक काम काज और रुपे पेसे का प्रबंदन आज नहीं करने दें नहीं तो आपको समस्या हो सकती है आज आज आपको सतर करह करके काम करना चाहिए आज संतान आपको कोई शुब समाचार देगी जिससे की परिवार के सभी सदस्य प्रसन्न होंगे सेहत के मामले में खुद को स्वस्त महसूस कर पाएंगे आज आज आपका भग गशालियंक चार है पुड का निवेद्य अर्पित करेंद दुर्वांकूर चड़ावें ओम वक्र तुंडाइनमा इस मंत्र का जाप करेंद कारी में अच्छी सफलता मिलेगी तो मित्रों आशा करता हूं कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसं आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वा शेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्तिक रश्नमित्रों फिर मिलेंगे